तो देखिएगा हम लेक्चर नमबर टू में एक पॉस्चन बनाये ते 2016 एडवांस का देखे द्यां दीजेगा तो लेक्चर नमबर टू में 2016 एडवांस का एक पॉस्चन बनाये ते पॉसर नमबर टू आपको बोलेते की सेम पॉस्चन जो हैं अपको हम बना कर दिखाएँगे सेकंट में तट से उसी काम लेने जा रहे हैं सेकंट में फन कैसे बना सकते हैं ज्यां दिजेगा आपका गॉसे जो था उस question पर हम लोग चर्चा करने जा रहें देखिए हमको क्या दे रखा है और कीजिएगा हमको दिये हुआ है second method लगा रहा हो P का value दिये हुआ है P का value दिये हुआ है 100 फिर हो गया 410 और फिर है 1641 देखिए second method जो लगाईएगा न तब इसमें से आपको करना क्या है को छाट लिजिए आई को ढाले कर आई को इसमें से आप निकाल लिए तो आई को जब निकाल लिएगा तो कैसे निकाल पाईए बड़ कीजिए वाज़रा तो आई को जब यहांना कालूंगा तो आई कितना होता है 1000010 और फिर होता है 001 कि लिए नहीं है अब बच्चे नहीं है अब इसमें कितना फालतु बच जाएगा जो देख लिए ध्यान दीजेगा आप लोग इधर बहुत सिंपल है फस्ट रो में तो 10000 के बदले लिखा ही गया है तो फस्ट रो में कोई टेंसल नहीं है सैकेंड रो में ध्यान से देखेगा 1 के बदले 1 लिखा हुआ है 0 के बदले 0 लिखा हुआ है बस यह पूर नहीं है पूर के बदले 0 लिखा हुआ है तब फस्ट रो को सेम टू सेम उतार और जो ये second row में है one zero ठीक है बस यहाँ पर आपको four देना पड़ेगा और one आप लिख चुके हैं तो यहाँ पर आपको क्या देना पड़ेगा आप one zero zero तो वहाँ पर आपको ले चुके हैं तो वहाँ पर क्या देना होगा जिरो जिरो देना होगा अब जराद third row में आए गौर कीजिएगा one के बदले one दे चुके हैं तो अला है नहीं आपके पास तो यहाँ 16 लगा दीजिए और यह four आपके पास है नहीं तो क्या कीजिएगा गौर कीजिएगा यहाँ पर तब four नहीं यूज किये आइए one तो हम शुझ कर चुके हैं तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर क्या लेना पड़ेगा जीरो लेना पड़ेगा अच्छा यहां पर जो है हम बात करेंगे यह हम लोगों काया यह कौन मैट्रिक्स है यह हो गया identity matrix तो आग अगर कीजिएगा और यह कौन सा मैट्रिक्स है इसम 100 100 और फिर हो जाएगा 410 ठीक है अब यहाँ पर इसको आप कुछ नहीं कीजिए यह आई ठीक है फोर ठीक है आई इसको कोई मैट्रिक्स मान लीजिए जो आपका मन हो कुछ भी आप मान लीजिए वहाँ पर उसको लिख देजिए खोया एक्स जो मैट्रिक्स हमने लिया है पुल लिया है 000 100 और फिर 41410 देखे यहाँ जो मैट्रिक्स हमने लिखा है अब हम लोगों को आगे हाँ P का वैल देखिए आपको याद होगा हम लोगों को निकालना होता है P के पाबर 50 हमको निकालना हो तो देखिए न घबर आये जदी नहीं घबर आये तो आप देख लीजिए हमको निकालना है P के पाबर 50 कैसे निकाल पाएंगे तो P के पाबर 50 कहो गया I plus 4X के पाबर 50 अब इसमें लगा दीजिए बाइनोमियन थियोरम जरा दोर कीजिएगा अब बहुत विद्यारती कहा है अब सर यह बाइनोमियन थियोरम क्या होता है सुनिएगा आप आप लोगों बाइनोमियन थियोरम क्या होता है पर लिखता हूंकि रागे परमुला लिखूंगा बाइनोमियन थियोरम हो जाएगा NC0 50C0 पहले वाले पर तो I को पावर से कोई असर नहीं पड़ता है आप जानते हैं पहले बात वाले का पावर दोनों में से घटा कर लिखते हैं और दूसरे वाले का जो पावर है वो ठीक नीचे वाला देते हैं देखे द्यान दिजिएगा बहुत भारी नहीं है बहुत आसान है फ़रासा और आगे प्रिया 50C1 आई के पावर 50-1 तब 49 हो जाएगा और 4X का जो पावर है 4X का जो पावर है यह 1 हो जाएगा गश्टे बहुत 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 आई जाएगा तुरत अब जो है नेक्स्ट हो जाएगा आपका 50C2 50C2 आई 2 दा पावर 50-2 करेंगे तब 48 हो जाएगा और फिर आपको 4X का पावर है नीचे बाला लेंगे तो 2 हो गया ज्यान दीजिएगा चलिए हम बोले ते कल जदी आप रहे होंगे कटा वीडियो देखे होंगे तो आपको बोले थे कि इसमें बहुत बढ़ा कमाल की बात नहीं है पावर कितना वी? पावर कितना वी हो अचा देखेगा अब हम यहाँ ठीरी लेने के बाद अव हम रुक गएँ अब चलिए अभी टूटा है किस आधार पर चेक किरेगा इसको तोड़ा गया है बाइनोमियल थियोरम के प्रोसेस पर देखें पी के जगा पर था इपलस पूर इक्स अब बाइनोमियल थियोरम क्या कहता है तो बाइनोमियल थियोरम से समझे लेजिए, फर्मुला समझेगा A पलस B to the power N का फर्मुला होता है N C 0 A to the power N B to the power 0 plus N C 1 A to the power N minus 1 B to the power 1 plus N C 2 A to the power N minus 2 B to the power 2 उसी तरह से प्लस N C 3 A to the power N minus 3 BQ dot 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 N C N और यहाँ पर A to the power 0 B to the power N अब इस कोस्चन में क्या देख रहे हैं आप लोग देखे हैं इस कोस्चन में A के जगा पर आई है B के जगा पर फुरिक्स है A N का value 50 है चिपकाल यह जो theorem आपको लिख रहे हैं इस theorem का नाम है binomial theorem आप लोग 11th class में पढ़े होईएगा binomial theorem पर इसको हम डाल दिये अब समझे अब उसमें अब इस जो कोस्टन हम बना रहे थे यहाँ पर इस जो कोस्टन बना रहे थे 3 step के बाद ही रुक गए है का है 3 step के बाद ही हम रुक गए है क्यों रुक गए है बहुत बड़ा मामला है तो देखी matrix है ना तब 2-3 step के बाद ही इसका कल्याम हो जाएगा दो तीन पावर से आगे जाएगा ही ने तो चलिए आप combination कैसे तुरिएगा समझे या देखिएगा है ना nc0 nc0 का होता है 1 फिर वहाँ देख लिजेगा nc1 ता nc1 का होता है n इसके बाद देखिएगा nc2 ता n into n-1 by 2 उसी तरह से जो nc3 देख रहे हैं n into n-1 into n-2 by 6 अच्छा इसी तरह से आपको आगे कुछ करने की ज़रुबर थीन है अइस वैलू आप कीजे क्या तो ठां दीजए आपर सुबका वैलू अब यहां हो जाएगा 50c0 ता 50c0 का वैलू तो one हो जाएगा उसी तरह से 50c1 डाफान के इतना हो जाएगा 50 हो जाएगा उसी तरह से 50c2 फंकला मड़ा दिए ने के जगा 50 डालना है तब 50 into 50 minus 1 by 2 तो अब आपनों को आ जाएगा 50 into 49 और 52 हो जाएगा 2 अब इसको आप क्या कीजिए? यह 25 हो गया अब इसको हम लोग क्या करेंगे? multiply कर देते हैं 25 नाइज जा हो जाएगा 225 करेंग याद 22 25 पोड़ जा हंडरेट तो हो जाएगा 122 चलिए यह आगे हम लोगों का 50 C2 का value उसी तरस से हम लोगों और 50 C3 का value निकाल लेगते हैं तो 50 C3 कितना हो जाएगा? डाल दिए इन के जगा इन के जगा 50 डालते हैं तो हमारे पास यहाँ पर गौर कीजिएगा यह 6 हो जाएगा कितना हुआ? 50, 49, 48 और नीचे हो गया 6 काट दीजिए इसको जितना पास्ट आप इसको काट सकते हैं काटिए तो यह हो जाएगा 8 हो जाएगा और फिर इसका 400 इसको मल्टिप्लाइ कर लिए जितना रिजल्ट आ जाए तो इसका आप इदर निकाल लेंगे रॉप में कर लेते हैं देखे अब इतना आ जाएगा 400 को आप 49 से मल्टिप्लाइ कर लिए यह देखे जाएगा आप जाएगा 90,600 आप एक पीसी तरीका लेगा कुछ नहीं करना है आपको अब जो आपका यह फर्मूला था अब जो आपका यह फर्मूला था देके समझेगा अब इसको आप क्या केजिए अब आपको इस फर्मूला में सबका बालेव लाके चितकाई तो सबका बालेव लाके चितकाईएगा तो कैसे निकाल पाईएगा जेक लेजिएगा तब पीके पावर 50 is equal to हमको कितना निकल रहा है गोर किजिएगा 50C0 का 1 हो गया आई वो पावर का कोई फर्म नहीं परता है और 4X का पावर 0 है तो वो 1 हो जाएगा चलिए वी काम खतम हुआ 50C1 का जो value है वो 50 हो जाएगा इसके बाद IQ पावर से कोई effect नहीं परता है और फिर 4X का जो पावर देख रहे है 4X का पावर जो 1 आपको को दिख रहा है 4X का पावर जो 1 आपको को दिख रहा है वो सिधा हो जाएगा 4X के लिए हैं आगे बढ़ते हैं हो फिर 50C2 देख लिए 50C2 तो 50C2 जो आपको दिख रहा है निकाल चुके हैं तो हो गया 1225 1225 और फिर IQ को को परता नहीं है 16 हो जाएगा और फिर यहां का वो दिया X2 तो रहता और आगे बढ़ाएगे का मनो प्लस में 50C3 हो गया 19600 फिर इसके बाद IQ को पावर से Q-Effect नहीं पड़ता है और पूर का Q हो गया 64 और यहां का आगया X3 चलिए अब आगे लिखने की मेरे हिसाब से आपको जोड़त नहीं पड़ने वाला है अब देखिएगा तो आगे आप P to the power 50 देखा आप समका value डालते जाना है अब इसमें आपनों को आगया है I plus हो जाएगा 200X फिर वहां का हो जाएगा मैं दिपलाई करते जाएगा घबनाने से नहीं काम चलेगा तो वहां पर हो जाएगा 16 into 5 16 into 5 का हो जाएगा 80 16 into 2 का हो गया 32 plus 1 तो हो गया 44 16 into 2 तो हो गया 32 plus 4 36 3 16 into 1 16 3 करेंगे तो हो गया 90 clear है अब जो है यहां बढ़ा गया X square X square हो चुका है फिर इसको हम क्या करेंगे 64 से इसको हम लोग multiply करते हैं 64 से इसको हम multiply करते हैं 1 9 60 I into में हो गया 64 कर लिए multiply जबनाने से नहीं होगा इसको 64 से इसको multiply करेंगे तो 4 into 6 का हो जाएगा 24 4 into 9 36 plus 2 38 4 into 1 का हो गया 4 plus 3 तो तो 6 into 6 का हो जाएगा 36 6 into 6 का हो जाएगा 36 6 into 9 का हो जाएगा 54 अपलस 3 57 और फिर 6 into 6 6 into 1 11 हो गया इसको जोड़ देगे 4 8 6 हो गया 14 7 7 15 2 यह आगे आँ लोगों का आ रहा है पलस में 12 12,54,400 और यह आगे आपका XQ देखिए यह हमने निकाल दिया है आगे आपको इसको लिखने की जोड़ नहीं अब देखिए काहना तक यह जाएगा इसका फ्यूचर अभी प्लत तै हो जाएगा इसमें हमको निकालना क्या पर सकता है वो तो वक्त ही बताएगा हम क्या बोले अब देखिए आध्यान देने वाली बात होगी इसको हम लोग रोक देते हैं इसको हम वन माद क्लियर है अब यहां पर एकस स्क्वाइड निकाली एकस का रैलोट होगी है एकस स्क्वाइड को एकस इंटू एकस करते हैं एकस उठाईए कहां आए एकस को फुले एकस आपके पास 0 0 0 1 0 0 4 1 0 ठीक है इसको फिर जे हम करते हैं तो 0 0 0 1 0 0 4 1 0 अब इसको क्या रहें कि हम मल्टिपलाई करते हैं देखते हैं अंसर क्या आने वाला है तो करिए इसको मल्टिपलाई तो कर देंगे, 0 x 0, पहले का रो, दूसरे का खॉलिंग, तो 0 हो गया, फिर यहाँ भी 0 हो जाएगा, next वाला भी 0 हुआ, ठीक है, फुराशा और आगे बनाईगे इसको, इसका रो लिजे, इसका कॉलिंग, 1 x 0, 0 x 1, यह भी 0 हुआ, फिर 1 x 0, फिर यह भी 0 हुआ, फिर यह भी जिरो होगा, चले फुरा सा और इसको आगे एक्स्प्लेन करते हैं, तब क्या हो जाएगा, थार्ड रो से लेते हैं, थार्ड रो से जदी हम काल्कुलेट करेंगे, तब 4 इंटु 0, बहुर किजिया का है आप, कितना आने वाला है, 4 इंटु 0, तब 4 इंटु 0 का 0 हो जाएगा, 1 इंटु 1, तब यहां सिदा 1 बच रहा है, 4 इंटु 0, 1 इंटु 0, खतम हो गया, फिर खतम हो गया, देखे बस इसने x square आगे आपको इकला, क्लिर है, अब x square का निकला आपको 1 आया है, अब next step कर लिजिए, अब x cube जो आप देख सकता हूँ, x square into x, x square कितना लाए है, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, ठिक है, और इसको आप multiply करने जा रहे हैं, x से, कितना है, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 4, 1, 0, अब multiply इसको कर देजिए, ध्यान दीजिएगा जड़ा, multiply कर देजिएगा, तो 0 से 0 हो गया, यह भी 0, यह भी 0, यहां से करना है, 0, 0, 0, फिर यहां से करना है, total entry यह इसका 0 हो रहा है, total entry अब 0 हो गया, इसका मतलब है, यह question, two power तक्रीम है, यह जो हो सकता है, इससे ज्यादा पावर वैलिव, तो देखिएगा, यहां पर जो है, अब हम करेंगी क्या, one में उसका वैलिव चिपका देते, from one, डाल दीजिए वैलिव, तो अब हो जाएगा, p to the power 50 बराबर, i के ज़ज़ा पर रख दीजिए, one zero zero, फिर हो गया, zero one zero, और फिर यहां का हो जाएगा, आपक टू हंड्रेड, पीप्ति का वैलिव, यहां का हम लोग आई को रहने देजिए, इसको नहीं तो रही है, यह कर जाएगा, यहां प्लास, टू हंड्रेड, एक्स का वैलिव, हम लोगों के पास कितना है, तो एक्स का वैलिव है, zero zero zero, फिर है, one zero zero, और फिर है, four one zero, ठीक है, इसके बाद अगला जो एक्स स्क्वाइर आ रहा है, तो एक्स स्क्वाइर आ रहा है, उसके पहले मल्टिप्लाई में कौन है, तो उसके पहले हैं, नाइंटीन थाउजन सिक्स हंडर्ड, और एक्स स्क्वाइर वाले का वैलिव, कितना है, एक्स स्क्वाइर वाले का जीरो जीरो अब बाकी बाला तर्म सब जीरो हो गया अब आगे आपको लिखने की कुई आवा सकता है पी के पावर चेले को आशा और कैल्कुलेट कर लीजिए पी तूता पावर फिटी पराबर आई किलियर है तो हो जाएगा टू हंड्रेट जीरो जीरो फिर हो जाएगा टू हंड्रेट जीरो जीरो फिर हो जाएगा एट हंड्रेट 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 जीरो फिर हो जाएगा एट हंड इस दोनों को आप एड़ कर लिजिए तो P to the power 50 परावर हो जाएगा आई प्लस घबना में से नहीं होगा जेरो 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 फिर हो जाएगा 200 200 00 फिर हो जाएगा अब इस दोनों को आप एड़ कर लिजिएगा देखिए जो लिजिए 1900 19600 और फिर है 100 006 पलस एट तर फोर्टिन नाइए हो गया 20400 या आगया 20400 फिर हो गया 200 0 देखिए यह आगया आपको P to the power 50 का वैर। हमको क्या निकालना है जला ध्यान देगा question में हमको लाना है देखिएगा दिये हुआ है P to the power 50 minus Q is equal to I जला बहर किजिएगा तो यहां से आएगा P to the power 50 minus I अब करना क्या होगा Q बराबर P 50 का वैरू कितना है कहो गया I plus यहां का निकल गया 0 0 0 फिर यहां से हम लों कहो गया है फिर यहां से हो गया है 200 0 0 20 400 200 0 और यहां कहो गया minus I अब देखिए plus I से minus I कट चुका है अब हम लोगों को अंसर आ चुका है Q बराबर 0 0 0 200 0 0 फिर हो गया है यहां पर 20 400 फिर 200 0 क्लियर हो गया अब देखिए वाद को क्या निकालना है किसका वैलिम निकालना है तो आप लोगों को सबसे पहले बाद यहां पर देखिए आपको समझाने में हमको इतना समय लगा है जो एस्टूडेंट थोड़ा चालाग होगा उस अब समझता है कि मैट्रिक्स का जो कोर्षन होगा आपको तो थी पवर जाते जाते दम तोर जाता है आपको कल भी बोले थे तो यहां पर आपको निकाले डायरेक्ट हो जाता लेकिन आपको समझाने करी तना की और दूसरी बात है कि देखिए इस टाइप के जो भी कुश्टन होते हैं आप दोनों प्रोसेस से बना सकते हैं इसलिए हमने आपको तोहों प्रोसेस पर दिया है आईए अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं हम लोगों को निकालना किसका भैलू है तरा गौर कीज़ेगा हमको भैलू निकालना है Q31 प्लस फिर वो जाएगा Q32 बाई फिर है हम लोगों का Q21 कुछ नहीं करना है यहाँ से भैलू ठाले जे तरा Q31 का भैलू है 20,400 क्लियर है और फिर उसी पे देख लिजेगा आप लोग भैलू आ रहा है Q32 का 200 ठीक है और नीचे Q21 का वैलू आ रहा है 200 जोड़िके घबायेगा नहीं तर 20,600 बाई 200 इसको कट कर देजिए तो आंसर आचुका है 103 वेके इसका आंसर हम लोग बहुत पहले निकल लिये थे इसका आंसर आप लोगों को Q3 बनायते उस 3 का ये 2nd मेथड था और हम उमीद करते हैं कि उस मेथड से काफी easy मेथड है वैसे आप लोगों को जिस मेथड से बनाने का मन है उस मेथड से आप बना सकते हैं तो देखिएगा same to same गौर किजिएगा इस question में जो lecture number 2 का question number 3 था जो 2016 के advance में पूछा था उसमें power was 5 के जग़ा 50 कर दिया था बाकि सारा question सेम है तो आप लोगों की जाच परताल इस question में हो जाएगा कि आप लोगों ने इस question को सीखा है कि नहीं सीखा है तो आप लोग पहले क्या केजिएगा जो lecture number 2 का question number 3 है और उसका आप दोनों मिधर से पहले देख लीजिएगा फिर इस question को बनाएगा हम उमीद करते हैं कि बड़ी आसानी से इस question को आप बना पाईएगा तो हम total बनाए हुए थे इसलिए ये question आपको hw में दे दिया है जिसी से स्टूडेंट से solve नहीं होगा वो आप WhatsApp कर सकते हैं और या नहीं तो यूट्यूबर आप comment कर सकते हैं तो देखें यहाँ पर बात करने वाली बात होगी पहले देखना होगा lecture 2 का question number 3 तो देखेंगा कि बहुत एक आसान question आ रहा है आप लोगों को बई आसानी से ये question सोग हो जाये का लिखता है A का value दे दिया है B का value दे दिये हुआ है अब पुछता है कि alpha का value क्या होगा और हो इस A square is equal to B है इसका answer में हमने लिख दिया है तो आप लोगों इतने भी student के इसको try कीजिएगा try करने के बाद जिन जिन student से नहीं बनेगा वो क्या कीजिएगा YouTube पर comment कर देजिएगा या आमको whatsapp करिएगा 7301883518 पर ठीक है whatsapp कर दीजिएगा तो यह हम अगले lecture में इसको cover कर लेंगे और यह भी J का question है यह पुछे हुआ है 2013 में तो चलिए हम एक और question आ रहा है हम short cut के समझा देना दिजिएगा लिखता है A and B are square matrices of equal degree काता है A और B is square matrix equal degree का which one is correct तो which one कौन सा correct है सही है among the following इसमें से देखिए यह भी जो question पूछा है वो J का question है आप लोग मिला लीजिएगा बहुत डरते हैं आप लोग डरते रहते हैं कि बाई J J question है बहुत चिलाते रहते हैं देखिए बहुत बस आपको जो पढ़ाया थे हम मेरे आप पर total contact to club है आप उस content को पुड़ा पढ़ लीजिए बहुत easily बन जाएगा दूसरी बात जो बचीज institute के student नहीं है जहां भी आप पढ़े होंगे तो अपने teacher के पढ़ाया हुए content में इसको ढूंडिए रिवीजर कीजिएगा बो जाएगा तो यहां पर जो है हम बात कर रहे थे इसमें से कौन सब बहुत आसान question है हमने इसमें लिख भी दिया है अब आप इसको ढूंडिएगा कि यही क्यूं सही होगा ऐसे नहीं कि से तुम भी टिक लगा कर छोड़ देना इसमें ढूंडिए आपको ढूंडिएगा और कोई प्राबल्म होगा तो वाटसप कीजिएगा और नहीं तो यूटूप पर आप कॉमेंट कर सकते हैं अब मिलते हैं आज की वीडियो में बस इतना हैं मिलते हैं अब अगले वीडियो में